गुड मॉर्निंग हमने लास्ट लेक्चर में steel के बारे में पढ़ा था कि steel क्या होती है और steel की प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। हम फिर से एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं उसको। steel बेसिकली एक एलॉय होता है आयरन और कार्बन का। जैसे एक जैसे मेटल होते हैं ना, आयरन कार्बन ये मेटल्स होते हैं, लेकिन दो मेटल से मिलकर या दो या दो से ज़्यादा की मेटल्स को मिलके अगर हम कोई एलिमेंट बनाते हैं तो उसको एलॉय बोलते हैं, आपने पढ़ा होगा। तो steel बेसिकली एक एलॉय होता है आयरन और कार्बन का। steel की स्ट्रेंथ हम वेरी कर सकते हैं इन जैसे आयरन और कार्बन के प्रपोर्शंस को वेरी करते हैं। तो जैसे जैसे हम कार्बन कंटेंट बढ़ाते हैं steel में तो क्या होता है, steel की स्ट्रेंथ जो होती है वो बढ़ती है। और जैसे जैसे हम कार्बन कंटेंट बढ़ाते जाते हैं steel की स्ट्रेंथ तो बढ़ती है, बट एक चीज़ रिड्यूस भी होती है, अब वो होती है उसकी डक्टिलिटी। तो मतलब ना हमको ऐसे स्ट्रक्चर, जब हम स्ट्रक्चर इंजीनियर बनाते हैं तो हमारे लिए ऐसा नहीं कि हमारे लिए स्ट्रेंथ ही बहुत ज़्यादा ज़रूरत मतलब फ़ायदेमंद होती है। हम चाहते हैं कि वो डक्टाइल भी हो। फॉर एग्जांपल हम चाहते हैं कि अगर कोई बीम फेल करे तो हम ये चाहते हैं कि उसमें एम्पल अमाउंट ऑफ डिफ्लेक्शन आ जाए पहले से। फॉर एग्जांपल अगर कोई अर्थक्वेक आने आ, हो, आ रहा है तो हम चाहते हैं कि बीम में अच्छा सा खासा डिफ्लेक्शन आ जाए, उसके बाद फेल करे, ताकि जो हमारे जो उसके इवैक्यूएंट्स हैं जो वहाँ रहते हैं वो लोग वहाँ से निकल जाएं और उसके बाद बीम हो, बीम फेल हो। तो हम चाहते हैं कि डक्टाइल भी हो हमारा। हम ये नहीं चाहते कि हमें स्ट्रेंथ बहुत अच्छी मिल जाए, हमारा जो सेक्शन है वो बहुत ही छोटा स्लीक बने। हम ये भी चाहते हैं, ऑफ कोर्स हम ये चाहते हैं कि हमारे जो स्ट्रक्चर है वो कम स्पेस ले, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेयर कर ले, लेकिन एट the same time हम ये भी चाहते हैं कि हमारा स्ट्रक्चर क्या हो, डक्टाइल हो। ठीक है, तो आपने हमने कई टाइप्स ऑफ steel अवेलेबल होती हैं मार्केट में। जैसे सबसे पहले तो एफ ई टू फिफ्टी, जिसको हम माइल्ड steel भी बोलते हैं। Mild steel basically low strength high ductility steel होती है। अगेन इसकी स्ट्रेंथ क्या होती है, F E two fifty, F E stand for iron, two fifty stand for characteristic compressive strength in newton per M M square. ठीक है, तो इसमें क्या होता है, इसमें लो कार्बन होता है जिसकी वजह से इसकी डक्टिलिटी क्या होती है, हाई होती है। Next next type of steel bars आती हैं high yield strength deform bars. इसमें कौन कौन सी होती हैं, इसमें F E four one five and F E five hundred होती हैं। Again F E stand for iron and four one five stand for its characteristic compressive strength in newton per M M square. हमने कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ डिस्कस किया हुआ है लास्ट लेक्चर्स में, तो आप वहाँ से देख सकते हो। यहाँ पे एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट नोट करने वाली है, यहाँ पे high strength deformed bars use हुए हैं। ये डिफॉर्म्ड बार्स क्या है? बेसिकली ये डिफॉर्म बार्स आपने देखा होगा कि पहले के ज़माने में या अभी भी अगर आपने देखा हो, steel बार्स अगर आपने घर बनते हुए देखा हो तो steel बार्स को हम जब बाहर से टच करते थे तो वो प्लेन steel बार्स होती थी।
अभी अगर आप देखो, अभी भी आती हैं प्लेन steel बार्स, हम नॉर्मल शेयर रेनफोर्समेंट में यूज़ करते हैं, लेकिन जैसे नॉर्मल अभी क्या है, अभी हम उसको जब टच करते हैं ऊपर से तो उसमें करोगेशन, डिफॉर्म, डिफॉर्मेशंस आते हैं। आप स्पाइरल टाइप का आप देखेंगे कि उसमें स्पाइरल टाइप के डिफॉर्मेशंस होते हैं ग्रिप बनाने के लिए, है ना। तो ये होती हैं डिफॉर्म बार्स। तो ये डिफॉर्म बार्स आजकल हम यूज़ करते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि जब हम इसको कंक्रीट के साथ एक साथ यूज़ करते हैं तो कंक्रीट और steel के बीच में एक बॉन्ड बहुत अच्छा बना हो, बन जाता है जो ग्रिप बना के रखता है, जो स्लिप नहीं होने देता steel को कंक्रीट के ऊपर, क्योंकि जैसे ये बॉन्ड टूटेगा वैसे ही steel फिर लोड लेना बंद कर देगी, ठीक है। तो हमारे लिए बॉन्ड बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम ये बॉन्ड बना रहे, इसीलिए हम फ्यूचर में अगर आप पढ़ोगे तो हम डेवलपमेंट लेंथ और एनकरेज लेंथ प्रोवाइड करते हैं। अगेन ये बात के कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये high yield strength deformed bars आजकल यूज़ होती हैं। ये अगेन थोड़ी बहुत लो डक्टाइल होती है क्योंकि हम स्ट्रेंथ ज़्यादा कर रहे हैं और इनकी स्ट्रेंथ तो हाई होती ही होती है। नेक्स्ट है thermomechanically treated bar. Thermomechanically treated bar again एक प्रोसेस होता है जिसकी वजह से जब हम बार बनाते हैं तो उसकी अगेन कुछ फ़ायदे होते हैं, कुछ नुकसान होते हैं, तो हम प्रोसेस में नहीं जा रहे। अगेन ये thermomechanically treated bar normally high strength bars होती हैं, इसमें भी हम four one five, five hundred, six hundred F E पा सकते हैं। अगेन आप कहोगे सर इसमें high yield strength deform bar में भी F E four one five होता था, थर्मोमैकेनिकली ट्रीटेड बार में भी F E four one five है, तो दोनों में सेम है। तो आप प्लीज़ इससे मत समझो कि F E one four one five high strength deform bars होती है या F E four one five thermomechanically treated bars होती है। एक प्रोसेस होता है जिससे बनती हैं, तो वो थर्मोकेमिकली ट्रीटेड बार्स हो जाती हैं, कोल्ड ट्विस्टेड बार्स हो जाती हैं। हमारे लिए एज अ सिविल इंजीनियर हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है कि 415 क्या है और हम 415 का ही यूज़ करते हैं नॉर्मली डिज़ाइनिंग प्रोसेस में नॉर्मली, और डिफॉर्म बार्स है या नहीं, ठीक है। नेक्स्ट टाइप आता है cold twisted deform bars. Cold twisted deform bars again process में है, डिफॉर्मेशन में। फॉर एग्जांपल अगर आपने स्ट्रेस स्ट्रेन का पढ़ा होगा इस तरह से, तो इसमें एक स्पेसिफिक यील्ड पॉइंट आता है, है ना। तो जो ये जो यील्ड पॉइंट होता है वो जिन जिस जब नहीं दिखता, जैसे ये यील्ड पॉइंट हर केस में नहीं शो होता है, तो जब ये यील्ड पॉइंट नहीं शो होता है तो वो, वो कौन सी बात होती है, वो कोल्ड ट्विस्टेड बार्स होती हैं। उसमें हम यील्ड पॉइंट मान लेते हैं कि हाँ point two percent of strain होगा। ये अगेन थोड़ा उसमें कॉन्सेप्ट है, उसमें नहीं जाते, हम बेसिक समझते हैं कि ये इतनी टाइप्स ऑफ steel बार्स होती हैं, mild steel bars, high steel strength deform bars, thermomechanical treated bars and cold twisted bars, ठीक है। तो नोट कैसे होती है, F E two fifty, for example for mild steel F E होता है आयरन टू फिफ्टी, उसकी कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है इन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। आगे चलते हैं।
ठीक है। नेक्स्ट होती है फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ steel. हम steel use करते हैं तो उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, जैसे स्ट्रेंथ होता है, टफनेस होता है, डक्टिलिटी होती है, वेल्डेबिलिटी होती है, ड्यूरेबिलिटी होता है, लो वेट होता है। तो ये बेसिकली इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ steel हैं जो कि एज अ डिज़ाइनर हमें कंसिडर करनी पड़ती हैं। ये स्ट्रेंथ ये सब आप पढ़ चुके हैं, स्ट्रेंथ क्या होती है, उसकी एबिलिटी टू रेजिस्ट लोड है, ठीक है, स्ट्रेंथ होती है ना, टफनेस इम्पैक्ट लोड को बेयर करने की, डक्टिलिटी ना कि स्ट्रेच, स्ट्रेच करने पे वो टूटे ना, कितना स्ट्रेच वो एक्सपैंड हो रहा है, वेल्डेबिलिटी कितनी आसानी से वेल्ड हो जाता है, ड्यूरेबिलिटी कितना वो है, ड्यूरेबल है, लो वेट, कम वेट भी होना चाहिए, मतलब लो वेट आप कह सकते हो ना, जो जितने भी सिविल स्ट्रक्चर्स बनते हैं उसमें ऐसे आप ब्रिज हैं तो ब्रिज कोई बन रहा है या फ्लाईओवर कोई बन रहा है तो सिविल इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स के लिए उसका डेड लोड ही बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो हम एज ए सिविल इंजीनियर एक कोई सी स्ट्रक्चर का अगर हम डेड लोड कम कम कर पा रहे हैं तो हम बहुत ज़्यादा बेनिफिट कर पा रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा मटेरियल बचा पाएंगे, बचा लेंगे, कॉस्ट बचा लेंगे, क्योंकि डेड लोड अगर हम किसी स्ट्रक्चर कम कर पा रहे हैं तो उसकी फाउंडेशन भी आपको उतनी मजबूत नहीं बनानी पड़ेगी। आपने नोटिस किया होगा, कभी आप इमेजिन करके देखिए कि नॉर्मली हम जो स्ट्रक्चर बनाते हैं उसका लोड एज़ कंपेयर टू जो ऑक्यूपेंट्स होते हैं, जैसे हम लोग वो जो उसको यूज़ करते हैं उसका लोड आपको क्या लगता है किसका ज़्यादा होता है। फॉर एग्जांपल अगर हम एक घर बनाते हैं तो ओवरऑल घर का लोड, डेड लोड मतलब उसकी जो एलिमेंट्स का होता है, ब्रिक वर्क और जो उसमें पूरा डेड लोड जो होता है उसका डेड लोड मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि जो स्ट्रक्चर मेंबर्स का लोड होता है वो होता है, वो लोड एज बहुत ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू ऑक्यूपेंट जो हम जो हम लोग हैं, हम लोग का यूज़ करने का, या हम जो उसमें अलमीरा और ये सब टेबल चेयर ये सब रखते हैं, ये सब लोड, इन सब का लोड बहुत कम होता है as compare to the structure का लोड। तो अगर हम स्ट्रक्चर, एक स्ट्रक्चर कहा जाता है कि अगर वो अपना खुद का लोड बेयर कर पा कर ले रहा है तो वो हम लोग का लोड या नॉर्मल ऑक्यूपेंट्स का लोड तो बेयर कर ही लेगा, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात नहीं है। फॉर एग्जाम्पल सेम ब्रिज के साथ होता है कि ब्रिज जब कोई फ्लायर होता है उसका खुद का लोड ही बहुत ज़्यादा होता है, तो एज अ सिविल इंजीनियर हमारा बहुत ज़्यादा टारगेट होता है कि हम उसका उसका खुद का लोड यानी डेड लोड बहुत कम कर पाएँ, जिससे हम इकोनॉमिकल बनाएँ बनाएंगे हमारा स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये होती हैं कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज़। अगेन हम केमिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज़ जैसे density, specific gravity, thermal conductivity, linear coefficient of thermal expansion, electric conductivity, resistivity and magnetic permeability. इसमें ज़्यादा हम डिटेल में नहीं जाएंगे। जैसे आपने डेंसिटी तो पढ़ा होगा, सात हज़ार आठ सौ किलोमीटर पर एम स्क्वायर वो होता है, किलोग्राम पर मीटर क्यूब होती है डेंसिटी इसकी। फिर स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है, थर्मल कंडक्टिविटी कितना थर्मली कंडक्टिव है ना। इसमें मेन चीज़ जो आपका इम्पोर्टेंट है linear coefficient of thermal expansion. अब ये क्या होता है, इसका आंसर ये है कि linear coefficient of thermal expansion basically एक क्वेश्चन आता है कि हम steel ही क्यों यूज़ करते हैं, हम कोई और मेटल क्यों नहीं यूज़ करते कंक्रीट में। बहुत से ऐसे मटेरियल हैं जो स्ट्रॉन्ग हैं टेंशन में और कंप्रेशन में, लेकिन हम steel ही क्यों यूज़ करते हैं कंक्रीट के साथ, हम कोई और मेटल या कोई और सब्सटेंस क्यों नहीं यूज़ करते कंक्रीट के साथ, आ, उसका क्या रीज़न है। तो उसका सबसे बड़ा रीज़न तो दो तीन रीज़न है। पहले तो कि एक steel एक चीप है, रेडिली अवेलेबल है, वो स्ट्रॉन्ग होता है टेंशन एंड कंप्रेशन में। लेकिन उसका सबसे बड़ा रीज़न ये भी है कि उसका linear coefficient of thermal expansion जो है वो कंक्रीट के बराबर होता है, ठीक है। अब ये linear coefficient of thermal expansion क्या होता है, ये linear coefficient of thermal expansion ये होता है कि जब हम जानते हैं ना, हम किसी चीज़ को अगर गर्म करते हैं या टेम्परेचर के आ, के, के उसमें आने से कोई चीज़ एक्सपैंड करती है और जब ठंडा करते हैं तो उस चीज़ को वो कॉन्ट्रैक्ट करती है, ठीक है। तो सेम जब टेम्परेचर में कोई आपका स्ट्रक्चर एलिमेंट है, फॉर एग्जांपल steel ही जब सनलाइट पड़ती है या धूप पड़ती है टेम्परेचर में वो क्या करता है, एक्सपैंड करता है और विंटर्स में वो कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो ये एक्सपेंशन और ये कॉन्ट्रैक्शन जो steel और कंक्रीट का क्या होता है, बराबर होता है। तो उससे क्या फ़ायदा होता है, उससे ये होता है कि जितना steel बढ़ता है उतना ही क्या होता है, उतना कंक्रीट भी बढ़ता है, जिससे क्या होता है इंटरनल स्ट्रेसेस नहीं डेवलप हो पाते, ठीक है। अगर ये अलग-अलग इनका हो तो steel ज़्यादा बढ़ेगा, कंक्रीट कम बढ़ेगा, तो इसमें क्या हो जाता है इंटरनल स्ट्रेसेस डेवलप हो जाएंगे और इससे क्रैक्स आ जाएंगे। तो एक बहुत बड़ा रीज़न है कि हम steel ही यूज़ करते हैं और कोई मटीरियल नहीं यूज़ करते। और उसका क्या रीज़न है कि उसका linear coefficient of thermal expansion जो है वो सेम है steel का और कंक्रीट का, इसका मेन रीज़न है। बाकी अदर रीजंस भी हैं, जैसे steel जो होता है वो चीप होता है लिटिल बिट, इक्वली स्ट्रॉन्ग होता है टेंशन और कंप्रेशन में, मतलब वो steel उतना ही मजबूत होता है टेंशन में जितना कि कंप्रेशन में। और जैसे कंक्रीट नहीं होता है, कंक्रीट सिर्फ कंप्रेशन में स्ट्रॉन्ग होता है, कंक्रीट टेंशन में स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, लेकिन steel दोनों में ही स्ट्रॉन्ग होता है, टेंशन और कंप्रेशन में, ठीक है। और थोड़ा रेडिली और आसानी से मिल जाता है, ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं होता। जैसे कॉपर, आयरन, ये सब बहुत, जो कॉपर बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, आयरन में रस्टिंग की प्रॉपर्टी, रस्टिंग का थोड़ा बहुत नुकसान होता है, तो इसलिए हम steel को यूज़ करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं परमिसिबल स्ट्रेसेस इन steel, जिसको हम सिग्मा एस टी से डिनोट करते हैं। परमिसिबल स्ट्रेसेस इन steel क्या होते हैं, जैसे कि हमने कंक्रीट में पढ़ा था परमिसिबल स्ट्रेसेस इन कंक्रीट कि for example M twenty grade of concrete के लिए हम परमिसिबल स्ट्रेसेस क्या लेते थे, हम सेवन लेते थे बेंडिंग में। और जैसे हम लास्ट लेक्चर आपको दिखाएं कि हमने क्या किया था उसके साथ, कंक्रीट के साथ। ये थे basically permissible stresses in concrete. तो हमें बताया बताया था कि M twenty grade of concrete है तो उसके लिए बेंडिंग में परमिसिबल स्ट्रेसेस क्या होते हैं, सेवन होते हैं, और डायरेक्ट में क्या होता है, फाइव होता है। मतलब किसी चीज़ को अगर हम बेंड करेंगे तो उसके लिए परमिसिबल स्ट्रेसेस क्या है, सेवन है, मतलब ट्वेंटी उसकी कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, मतलब ट्वेंटी उसकी ताकत है, उसकी क्षमता ट्वेंटी की है, लेकिन हम मान कितना रहे हैं, हम मान सेवन ही मान रहे हैं, कम मान रहे हैं, ठीक है। और बाकी हम क्या ले रहे हैं, फैक्टर ऑफ सेफ्टी ले रहे हैं, ठीक है। तो हम इसके हिसाब से डिज़ाइन करते हैं ताकि हम सेफ डिज़ाइन करते हैं। तो ये हम मानते हैं कंक्रीट के लिए। फॉर एग्जांपल एम ट्वेंटी के लिए हम एम ट्वेंटी के लिए हम क्या मानते हैं, सेवन मानते हैं बेंडिंग में, और फाइव मानते हैं हम लोग किसमें, डायरेक्ट में। तो हमारे लिए बेसिकली सेवन इंपॉर्टेंट है। इसी तरह हम steel में भी हम परमिसिबल स्ट्रेसेस लेते हैं, और ये steel में क्या होते हैं, steel में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है up to including twenty M M bars, mild steel कितने के लिए कितना होता है, वन फोर्टी, मतलब माइल्ड steel क्या होता है, F E two fifty. F E two fifty के लिए कितनी हम स्ट्रेंथ एज्यूम करते हैं, one forty newton per M M square, मतलब two fifty newton per M M square तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, हम जानते हैं माइल्ड steel की, लेकिन हम यूज़ कितनी करेंगे, हम सिर्फ वन फोर्टी मानकर डिज़ाइन करेंगे, और बाकी हम क्या मानते हैं, हम बाकी फैक्टर ऑफ सेफ्टी मानते हैं डब्ल्यू एस एम में। इसी तरह हम high high yield strength deform bars की बात करते हैं। High yield deform bars क्या होता है, F E four one five. F E four one five में ए, हम जानते हैं कि उसकी फोर वन फाइव क्या है, चार सौ पंद्रह उसकी कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है, मतलब उसी उसकी ताकत होती है, लेकिन हम उतनी मानते कितना है, हम मानते हैं two thirty newton per M M square. हम ये मान के चलते हैं कि two thirty per newton per M M square उसकी कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, और बाकी हम इग्नोर कर देते हैं, बाकी हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी मानते हैं। इसी तरह over two twenty M M, अगर ट्वेंटी एम से डाया ज़्यादा डायमीटर है तो माइल्ड steel की स्ट्रेंथ हम थोड़ी कम मानते हैं, one thirty newton per M M square मानते हैं, और हाई यील्ड स्ट्रेंथ डिफॉर्म उसके लिए उतनी ही मानते हैं, two thirty newton per M M square. ये हम अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो हम जब क्वेश्चंस करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि फॉर एग्जांपल अगर डब्ल्यू एस एम के केस में अगर four hundred five steel bars use कर रही है तो हम उसकी स्ट्रेंथ जो है वो कितनी मांगेंगे, उसकी हम स्ट्रेंथ टू थर्टी मानेंगे, ठीक है। तो जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो आप बहुत अच्छे से समझ पाएंगे इसको, permissible stress in steel bars क्या होता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं मॉड्यूलर रेशियो। मॉड्यूलर रेशियो एक टर्म है जो कि हम वर्किंग स्ट्रेस मेथड में बहुत यूज़ करते हैं और इसका बहुत नाम आता है जब हम वर्किंग स्ट्रेस मेथड से फॉर्मूलेज डिज़ाइन करते हैं। ये होता क्या है basically, modular ratio is a ratio, modular ratio is the ratio of modulus of elasticity of steel to the modulus of elasticity of concrete. तो मॉड्यूलर रेशियो बाय डेफिनेशन क्या होता है, मॉड्यूलर रेशियो बाय डेफिनेशन होता है ratio of elasticity of steel to the ratio of elasticity of concrete, ठीक है।
Young modulus of elasticity of steel to the Young modulus of elasticity of concrete. अब आपने यंग मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी तो शायद पढ़ा ही होगा कि यंग मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होता है। यंग मॉडुलस होता है कि ratio of stress of strain. आपने स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व इस तरह से होता है ना, तो इस तरह से कुछ बनता है। तो जो ये जो ये रेशियो, इसका जो स्लोप होता है, slope of stress strain curve, वो होता है Young modulus of elasticity of, अगर steel का स्लोप है, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व की बात कर रहे हैं तो Young modulus of elasticity of steel, अगर कंक्रीट की बात कर रहे हैं तो Young modulus of elasticity of concrete. तो उसका रेशियो क्या होता है, उसका रेशियो होता है मॉडुलर रेशियो बाय डेफिनेशन, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल steel की बात करें तो ये वैल्यू फिक्स होती है। जो steel का Young modulus of elasticity of steel होता है ये two into ten power five newton per M M square होता है। इसको याद कर लीजिए, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी बहुत ज़्यादा आता है। तो इसका क्या होता है, Young modulus of elasticity of steel two into ten power five newton per M M square. Again ये डिफरेंट टाइप ऑफ स्टील्स के लिए सेम होता है, मतलब अगर डिफरेंट स्ट्रेंथ ऑफ steel रहेगी तो for example F E two four two fifty, F E four one five, F E five hundred, F E six hundred, जितना भी हम लेंगे तो उसका Young modulus of elasticity of steel same होता है, ये वेरी नहीं करता है, ठीक है। Similarly Young modulus of elasticity of concrete कितना होता है, Young modulus of elasticity of concrete होता है five thousand root F C के, ठीक है। हमें इतना ही पढ़ना है, लेकिन ये basically Young modulus of elasticity क्या होता है, ये short term loads, short term effect के लिए होते हैं, मतलब इसमें लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स नहीं शामिल करते। जैसे क्रीप, क्रीप जो होता है, जैसे डिफॉर्मेशन आता है, मतलब क्रीप हमने बताया था क्या होता है कि मतलब ना जैसे हम तार खींच के रहते हैं, हम सस्टेन लोडिंग के लिए जो डिफॉर्मेशन होता है, जैसे आपने पोल्स के वायर्स देखोगे ना जो खींचे होते हैं, वो एक साल दो साल बाद उसमें सैग आ जाता है। तो वो सैग क्यों आता है, because sustain loading होती है, उतना ही लोड लग रहा है लेकिन क्रीप की वजह से डिफ्लेक्शन ज़्यादा हो जाता है, तो वो लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स होते हैं। तो लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स को हम निगलेक्ट कर देते हैं तब ये वैल्यू आती है। इसलिए I S code में जो मॉडुलर रेशियो की डेफिनेशन है वो लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स को काउंटर करके दी गई है, और उसकी डेफिनेशन, उसका फॉर्मूला क्या हम यूज़ करते हैं, two eighty upon three sigma C B C. ये एक सिंपल सा फॉर्मूला है जो आपके लिए I S code ने बताया हुआ है। ये कहाँ दिया हुआ है, ये page number eighty I S four five six में दिया हुआ है। और इसका क्या है, ये क्या है, two eighty upon three sigma C B C होता है। मतलब ये फॉर्मूला, ये बाय डेफिनेशन है E S by E C, Young modulus of elasticity of steel upon Young modulus of elasticity of concrete. मतलब, मतलब मगर हम इस फॉर्मूले का यूज़ नहीं करते, हम किस फॉर्मूले का यूज़ करते हैं, हम फॉर्मूले का यूज़ करते हैं two eighty by three sigma C B C का यूज़ करते हैं। अब ये टू एट्टी तो एक न्यूमेरिकल वैल्यू है। अब ये थ्री सिग्मा सी बी सी क्या है, ये सिग्मा सी बी सी है Characteristic compressive strength of concrete in bending, ठीक है। तो ये सिग्मा सी बी सी की वैल्यू हमने एक टेबल दिखाई थी अगर आपको याद हो कंक्रीट के लिए। तो ये कंक्रीट के लिए ये फॉर एग्जांपल एम ट्वेंटी फाइव है, तो एम ट्वेंटी फाइव के लिए सिग्मा सी बी सी की वैल्यू कितनी होगी, एट पॉइंट फाइव ना। ये बेंडिंग वाली जो जितनी भी वैल्यूज़ हैं इसको हम सिग्मा सी बी सी से डिनोट करते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सिग्मा सी बी सी लिखा भी हुआ है पेज नंबर एटी वन पे, ठीक है। तो ये होता है सिग्मा सी बी सी या मॉडुलर, इस डब्ल्यू एस एम को मॉडुलर रेशियो मेथड भी बोला जाता है, ठीक है। इसको यहाँ पे sigma C B C permissible compressive strength due to bending in concrete है इन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग डब्ल्यू एस एम की। हम धीरे धीरे जा रहे हैं डब्ल्यू एस एम में। अब बात करते हैं डब्ल्यू एस एम में ट्रांसफॉर्म सेक्शन क्या होता है, ठीक है, कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रांसफॉर्म सेक्शन। तो बेसिकली ये ट्रांसफॉर्म सेक्शन क्या होता है, ट्रांसफॉर्म सेक्शन एक इमेजिनरी सेक्शन होता है, ठीक है। होता ये है कि फॉर एग्जांपल ये एक आरसीसी का steel सेक्शन है जिसमें आप देखो ना एक सेक्शन कट कर रहे हैं, तो ये बाहर से हम कंक्रीट देख पा रहे हैं और अंदर steel बार्स इस तरह से देख पा रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये क्या है, ये एक कंपोजिट सेक्शन है ना। कंपोजिट सेक्शन मतलब इसमें कंक्रीट भी शामिल है और क्या है, steel भी शामिल है, steel भी अंदर प्रेजेंट है। तो इस सेक्शंस को एनालाइज कर पाना हमारे लिए बहुत टफ हो जाता है कि जहाँ पे है कंक्रीट भी है और steel भी है और दोनों मिल के काम कर रहे हैं साथ में। तो हम एज अपने काम की आसानी के लिए, अपने अपने अपनी अपने एनालिसिस को आसान करने के लिए हम क्या करते हैं कि हम इस आरसीसी के steel सेक्शन को कन्वर्ट करते हैं एक होमोजेनियस सेक्शन में जो कि पूरा का पूरा कंक्रीट का बना होता है। इस कन्वर्जन को हम ट्रांसफॉर्म सेक्शन बोलते हैं। मतलब अगेन मैं बता रहा हूँ कि ये जो आरसीसी का steel सेक्शन है ये कंपोजिट है, मतलब इसमें steel भी प्रेजेंट है और कंक्रीट भी प्रेजेंट है और दोनों मिल के एक साथ लोड बेयर करते हैं। हाँ, लेकिन हमारे लिए एनालिसिस कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इस वजह से हम इसको एक ट्रांसफॉर्म सेक्शन में, एक इमेजिनरी ट्रांसफॉर्म सेक्शन में इमेजिन करते हैं जो कि सिर्फ कंक्रीट का बना होता है और जो बिहेव टिपिकली इसी आरसीसी सेक्शन की तरह करता है। मतलब ये अगर आरसीसी सेक्शन 100 किलो न्यूटन का लोड बियर कर पाएगा तो ये भी ट्रांसफॉर्म सेक्शन क्या 100 किलो न्यूटन का लोड बियर कर पाएगा, उससे ज़्यादा नहीं कर बियर कर पाएगा। लेकिन इसका इसकी एनालिसिस कर पाना आसान होता है as compare to the steel section, ठीक है। इसलिए हम इस ट्रांसफॉर्म सेक्शन की आ, को ये होता है ट्रांसफॉर्म सेक्शन। अब ये कैसे एज्यूम करते हैं, क्या होता है, इसको हम नेक्स्ट पढ़ते हैं, ठीक है। तो basically concept of transform section क्या आता है, ट्रांसफॉर्म सेक्शन में बदलते कैसे हैं ये हम कि इसके लिए हम एक छोटा सा डेरिवेशन पढ़ेंगे। उसके लिए आप मतलब देखिए कि फॉर एग्जांपल ये एक बीम है, ठीक है, ये फॉर एग्जांपल ये एक कॉलम है और इस कॉलम पे पी अमाउंट ऑफ लोड लग रहा है ना, तो ये एक कॉलम है, ये इस कॉलम में आप देख पा रहे हैं कि ये बाहर से तो कंक्रीट है और अंदर जो एक लाइन देख पा रहे हैं वो स्टील बार्स हैं उस कॉलम के अंदर। इसका एक सेक्शन हम बनाते हैं, तो ये जो चार हमने जो डॉटेड है ये रेनफोर्समेंट दिखाया है कि ये रेनफोर्समेंट है, ठीक है। तो ये जो पी लोड लग रहा है इस कॉलम में, है ना, तो ये जो पी लोड है ये कौन रेजिस्ट करेगा, ये कंक्रीट भी रेजिस्ट करेगा और ये स्टील भी रेजिस्ट करेगा। तो P is equal to P C plus P S T, ये समझ में आया? यानी पी लोड जो ऊपर से आ रहा है कॉलम में वो कौन रेजिस्ट करेगा, वो कंक्रीट भी रेजिस्ट करेगा और स्टील भी रेजिस्ट करेगा। अब ये पी सी लोड है, लोड हम जानते हैं स्ट्रेस इंटू एरिया होता है, तो sigma C into A C plus sigma S T into A S T. यहाँ सिग्मा सी क्या है, ये सिग्मा सी भी है stress in concrete, A C क्या है area of concrete, sigma S T क्या है स्ट्रेस इन स्टील, और ए एस टी क्या है एरिया ऑफ स्टील। इतना आसान है। इसको फॉर एग्जांपल हमने इसकी इक्वेशन वन मान लिया, ठीक है। ये जो ऊपर से लोड आ रहा है वो स्टील भी रेजिस्ट करेगा, कंक्रीट भी रेजिस्ट करेगा और sigma C into A C plus sigma S T into sigma S T. Basically एक हम छोटा सा फॉर्मूला डिराइव कर रहे हैं ट्रांसफॉर्म सेक्शन को निकालने के लिए कि उस ट्रांसफॉर्म सेक्शन या जो इमेजिनरी सेक्शन होगा उसका क्या एरिया होगा, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट, और उस कंक्रीट में स्ट्रेसेस कितने आ रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट सो जब फॉर एग्जांपल ये लोड लगाते हैं हम, ऊपर से लोड लगेगा तो आप जानते हैं इसमें थोड़ा सा डिफॉर्मेशन आएगा, मतलब ये थोड़ा सा अंदर जाएगा, दबेगा, हम जानते हैं। तो ये इसमें जो डिफॉर्मेशन आता है वो सेम होगा, मतलब जितना ऊपर से लोड लगने की वजह से जो स्ट्रेन इन कंक्रीट है वो क्या होगा, बराबर होगा स्ट्रेन इन स्टील के बराबर, है ना। तो स्ट्रेन इन कंक्रीट बराबर होगा, होगा किसके, स्ट्रेन इन स्टील। सो अगर हम स्ट्रेन, अगर आपने पढ़ा होगा स्ट्रेन का फॉर्मूला होता है P L upon A E, यानी पी यहाँ पे लोड है, एल लेंथ है, A area, area of concrete है, ई सी क्या है Young modulus of elasticity of concrete. Similarly strain in steel क्या होगा, P L upon A E. P क्या है लोड ऑफ स्टील जो रेज कर रहा है, एल है length, length of steel, A S T again area of steel है, ई एस टी क्या है Young modulus of elasticity of steel, ठीक है। Again P C upon sigma C sigma C को हम क्या ले सकते हैं, uh, ये कट नहीं है, ये मतलब ये अपॉन का साइन है, उसमें उसमें आप मत समझिएगा। P C upon A C यानी लोड अपॉन एरिया हम क्या सिग्मा सी से डिनोट कर देते हैं, और एल और एल तो कट जाएगा ना, एल जो जितनी कंक्रीट की लेंथ है उतनी ही स्टील की लेंथ है, तो बेसिकली क्या है कि एल और एल कट जाएगा, तो सिग्मा बचेगा क्या, sigma C upon E C is equal to sigma S T upon E S T, ठीक है। तो ये इस, इसमें हम इसको अगर इस तरह से लिखें, यानी stress in steel is equal to sigma C upon sigma C into E C into E S T into E E C. अब हम जानते हैं मॉडुलर रेशियो जो हमने पढ़ा था, मॉडुलर रेशियो क्या होता है, वो E S T Young modulus elasticity of steel और रेशियो का कॉन्क्रीट है। तो हमने एक फॉर्मूला एक निकाला, यानी stress in steel is equal to M times the stress in concrete, यानी stress in steel sigma S T is equal to M times stress in concrete. इस वैल्यू को हम पुट करेंगे अपनी इक्वेशन वन में, जो हमने इक्वेशन यहाँ पे वन लिखी थी इसमें हम पुट करते हैं। तो हम क्या मिलता है, हम जो P C P is equal to sigma C into A C plus sigma S T into A S T, ये हमने ये था फर्स्ट इक्वेशन दी हमारी ना। इसमें जब हम सिग्मा एस टी की जगह पे sigma S C B C रखेंगे तो sigma C into A C plus M into sigma C into A S T हो गया, मतलब sigma M M sigma C B C हम इसमें हमने इसमें पुट कर दिया सिग्मा एस टी की जगह पे, ठीक है। फिर हमने क्या किया, sigma C into sigma C common ले लिया, sigma C into A C plus M A S T, ठीक है। अब देखिए ये हमारे लिए बहुत ही बहुत ही इम्पॉर्टेंट लाइन है जो ट्रांसफॉर्म सेक्शन को डिफाइन करती है। इसमें क्या है, इसमें अगर आप गौर से देखिए थोड़ा, मतलब ये थोड़ा मतलब इम्पॉर्टेंट है, इसको थोड़ा गौर से देखिए तो ये क्या है, load is equal to stress into area होता है, ठीक है। Load is equal to stress into area होता है। यहाँ पे लोड कितना लग रहा था, पी, है ना। तो हमने क्या किया, हमने कुछ नहीं किया, हमने बस इस इक्वेशन को इस कन्वर्ट कर लिया इस फॉर्म में, स्ट्रेस इनटू एरिया के फॉर्म में। यहाँ पे स्ट्रेस क्या है, stress sigma C B C क्या है, स्ट्रेस इन कंक्रीट, और सिग्मा एस टी नहीं है, स्ट्रेस इन स्टील नहीं है, यहाँ पे A C plus M into A S T है। यही वो इमेजिनरी एरिया ऑफ कंक्रीट है जो कि हम ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं फिर स्टील को हटा के, मतलब P is equal to stress into area. Load हम जानते हैं लोड क्या होता है, लोड होता है स्ट्रेस इनटू एरिया के, तो load is equal to stress into area. वे एरिया क्या है, A C imaginary area of transform section क्या हो जाएगा, A C plus M A S T, मतलब ये एम ए एस टी है, ये imaginary area of transform section है जो हम ऐड कर रहे हैं स्टील को हटाने के बाद। तो यही वो एरिया होता है, यही A C plus M S T जो होता है वो ट्रांसफॉर्म सेक्शन का एरिया होता है, और यही ट्रांसफॉर्म सेक्शन का कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। तो this is sufficient for today. Next मतलब ट्रांसफॉर्म सेक्शन का हम यूज़ कैसे करेंगे, हम फर्दर पढ़ेंगे हम ट्रांसफॉर्म सेक्शन का यूज़ कैसे करते हैं, और ये आज के लिए इतना काफ़ी है, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Okay, thank you.